बच्चों, हम बात करने जा रहे हैं दुनिया के सबसे धनी व्यक्तियों में शामिल भारत के बिल गेट्स कहे जाने वाले wipro company के चेयरमैन azim premji की, जो आज के समय में भारत के तेरहवें और विश्व के दो सौ अट्ठासीवें सबसे धनी व्यक्ति हैं। बच्चों, azim premji ने अपने पिता की तेल और साबुन बनाने वाली छोटी सी कंपनी को आज इस मुकाम पर ला खड़ा किया है, जिससे करीब एक लाख इक्यासी हजार लोगों की रोजी रोटी चलती है। azim premji को भारत का सबसे बड़ा दानवीर कहा जाता है, क्योंकि वह अपनी आमदनी का एक बड़ा हिस्सा दान कर देते हैं। भारत में एजुकेशन को बढ़ावा देने के लिए azim premji करोड़ों रुपए खर्च करते हैं। बच्चों, हम azim premji की लाइफ को शुरू से जानते हैं। azim premji का जन्म 24 जुलाई 1945 को मुंबई के शिया मुस्लिम परिवार में हुआ था। इनके पिता का नाम मोहम्मद हुसैन प्रेमजी था। उन्होंने 1940 में अमलनेर में वनस्पति तेल के उत्पादन के लिए एक कारखाना लगाया। उन्होंने Western India Vegetable Product Limited company की स्थापना की। azim premji के पैदा होने के सिर्फ दो सालों के बाद अपना देश आज़ाद हुआ, लेकिन देश विभाजन की मांग ने आज़ादी के जश्न को ख़त्म कर दिया। हिंदू मुस्लिम दंगे शुरू हो गए। नफरत और हिंसा के बीच बहुत सारे मुस्लिम परिवार अपनी सरजमी छोड़कर पाकिस्तान रवाना हो गए। azim premji का परिवार भी एक मुस्लिम परिवार था। पाकिस्तान के संस्थापक muhammad ali jinnah ने मोहम्मद हुसैन प्रेमजी को पाकिस्तान में बसने का निमंत्रण दिया। नवनिर्मित पाकिस्तान का वित्त मंत्री बनाने का भरोसा भी दिलाया, लेकिन हुसैन प्रेमजी ने भारत यानी अपनी सरजमी पर रहने का फैसला किया और हिंदू मुस्लिम दंगों को एक दुखद घटना से अधिक महत्व न देते हुए प्रेमजी ने जिन्ना का प्रस्ताव ठुकरा दिया। उन्हें भारत की धर्मनिरपेक्ष नीति पर पूरा भरोसा था। azim premji को भी अपने पिता की तरह भारत की धर्मनिरपेक्षता पर गर्व है, भरोसा है।
2005 में गार्जियन पत्रिका में एक साक्षात्कार के दौरान उन्होंने कहा था, हमारे प्रधानमंत्री सिख हैं, जो एक अल्पसंख्यक समुदाय के हैं। राष्ट्रपति एक मुस्लिम हैं, प्रमुख पार्टी कांग्रेस की लीडर एक ईसाई हैं और विपक्ष के नेता हिंदू हैं। किसी भी देश में इस प्रकार का उदाहरण मिलना कठिन है। azim premji ने कक्षा बारहवीं तक की पढ़ाई मुंबई के सेंट मैरी स्कूल से की। पढ़ाई पूरी होने के बाद उनके पिता चाहते थे कि बिजनेस को अच्छी तरह से संभालने के लिए उनका बेटा अमेरिका जाकर पढ़ाई करे। उन्होंने azim premji का एडमिशन अमेरिका के स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी में करवा दिया। अमेरिका के लोगों के लिए कंप्यूटर बहुत आम चीज़ होती जा रही थी, लेकिन भारत में कंप्यूटर का बिल्कुल भी चलन नहीं था। अमेरिका पहुंचकर पहली बार उन्होंने आईटी के महत्व को जाना। 1966 में वे सिर्फ 21 साल के थे, अचानक उनके पिता की मृत्यु हो गई। पढ़ाई बीच में छोड़कर भारत वापस लौटना पड़ा। वापस आने पर उन्होंने अपने पिता का बिजनेस संभालने का मन बनाया और उन्होंने अपने पिता के कारोबार की कमान थाम ली। कंपनी की बागडोर संभालने के साथ ही इसके नाम में बदलाव किया। यह महसूस किया कि कंपनी का नाम इतना लंबा होने से लोगों की जुबान पर नहीं चढ़ पाता, इसलिए उन्होंने वेस्टर्न से डब्ल्यू, इंडिया से आई और प्रोडक्ट से प्रो शब्दों का चयन किया और कंपनी का नाम wipro रखा। कंपनी के नाम को बदलने के बाद कंपनी का नाम भारत भर में और विदेशों में भी आसानी से प्रचलित हो गया। azim premji ने कुकिंग ऑयल और साबुन के अलावा भी कंपनी में बहुत सारे और भी उत्पाद जोड़ दिए। इन दिनों हमारा देश आईटी के क्षेत्र में बहुत पीछे था और अमेरिका से पढ़ाई करके आए azim premji को इस क्षेत्र में अच्छा भविष्य नज़र आ रहा था, इसलिए उन्होंने इसी क्षेत्र में कंपनी के विस्तार का फैसला किया और उनकी कंपनी अमेरिका के सेंटिनल कंप्यूटर कॉरपोरेशन के साथ मिलकर मिनी कंप्यूटर बनाने लगी और फिर देखते ही देखते उनका कारोबार बढ़ता चला गया। wipro भारत की कुछ एक महत्वपूर्ण सूचना प्रौद्योगिकी कंपनियों में से एक है। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर सफल रही है। 2010 में दुनिया के दो सबसे बड़े दौलतमंद बिल गेट्स और वॉरेन बफेट ने द गिविंग प्लेज अभियान शुरू किया, जो दुनिया के अमीर लोगों को इस बात के लिए प्रेरित करता है कि वह अपनी संपत्ति का कुछ हिस्सा परोपकार पर खर्च करें। azim premji इस अभियान में शामिल होने वाले पहले भारतीय बने।
इसके अलावा साल 2013 में उन्होंने अपनी दौलत का 25 परसेंट दान में दे दिया। उनका कहना है कि अगर ईश्वर ने हमें दौलत दी है तो हमें दूसरों के बारे में सोचना चाहिए। azim premji प्रतिदिन सवेरे साढ़े चार बजे उठते हैं। वे प्रतिदिन चौदह घंटे काम करते हैं और सप्ताह में नब्बे घंटों से अधिक समय तक काम करते रहते हैं। साढ़े चार से सात बजे तक घर से ही वे काम करते हैं। उसके बाद वे दफ्तर पहुंचते हैं। बंगलुरु में बहुत यातायात है। यातायात में समय की बर्बादी से बचने के लिए azim premji अपने दफ्तर के नज़दीक ही रहते हैं। azim premji का कार्यालय बहुत साधारण है। सुंदर चित्रकारी और मूर्तिकला के साथ साथ साधारण सजावट की गई है। azim premji इस बात पर जोर देते हैं कि प्रत्येक व्यक्ति को अपनी तंदुरुस्ती का उचित ध्यान रखना चाहिए। वे अपने कार्यालय तक जाने के लिए लिफ्ट का प्रयोग करना पसंद नहीं करते। उनका कार्यालय दसवीं मंजिल पर है, फिर भी वह सीढ़ियाँ चढ़कर जाते हैं। व्यक्तिगत जीवन में भी azim premji मितव्ययी विकल्पों को ही अपनाते हैं। उन्होंने उन्नीस सौ छियानवे में एक सामान्य फोर्ड कार खरीदी थी। आज बाज़ार में एक से एक सुविधाजनक कार हैं, फिर भी उन्होंने कार खरीदना ज़रूरी नहीं समझा। सात साल बाद जब उन्होंने नई कार खरीदी, तब भी पुरानी कार को नहीं बेचा। उनका कहना है कि यह कार उनके लिए भाग्यशाली है, इसमें कोई खराबी नहीं है तो फिर इसे क्यों बेचा जाए। azim premji जिस तरह पैसों के मामले में मितव्ययी हैं, उसी प्रकार से बोलने में भी मितव्ययी हैं। सामान्य तौर से वे अधिक नहीं बोलते। कोई भी व्यक्ति उनके साथ बातचीत करता है तो वे धैर्यपूर्वक और उत्साह से उसे सुनते हैं। उनकी आदत है कि वे कभी भी आवश्यकता से अधिक नहीं बोलते। azim premji यह मानते हैं कि समय बर्बाद करने की बजाय वे एक अच्छी पुस्तक पढ़ सकते हैं, प्रकृति का आनंद लेने के लिए छोटे भ्रमण पर जा सकते हैं। पढ़ने के अतिरिक्त प्रेम जी को अच्छा संगीत सुनना, सुंदर चित्रों एवं मूर्तियों का संग्रह करना भी अच्छा लगता है। azim premji अपने युवा दिनों में खेलों में अत्यधिक रुचि रखते थे। पहले वे टेनिस खेलते थे, परंतु अब उसमें उनकी रुचि नहीं रही। अपने निजी जीवन पर धन खर्च करने के मामले में भले ही azim premji कंजूस रह जाएं, किंतु समाज और राष्ट्र निर्माण के कार्यों पर धन व्यय करने के मामले में उदारता का परिचय देने में वे जरा भी नहीं हिचकते। wipro company की मदद से सैकड़ों स्कूलों में विचारों का अनुप्रयोग योजना चलाई जा रही है। यह संगठन भारत में 500 से अधिक स्कूलों में नए और आविष्कारीय पाठ्यक्रमों के साथ प्रयोग कर रहा है।
इस संगठन का मूल मंत्र है, बच्चा सही उम्र में स्कूल नहीं जा पाता, वह बाल श्रमिक होता है। उन प्रौढ़ लोगों के बारे में बताने की तो कोई आवश्यकता ही नहीं है जिनके पास शिक्षा नहीं होती। azim premji को विश्वास है इन लोगों को कम से कम प्राथमिक शिक्षा ही दी गई होती तो गरीबी, बेरोजगारी की समस्या, भ्रष्टाचार जैसी अनेक बुराइयों को किसी सीमा तक कम किया या रोका जा सकता था। azim premji का स्वप्न है सभी के लिए गुणवत्तापूर्ण शिक्षा और बिना भेदभाव का समाज। उनका पूर्ण विश्वास है कि प्राथमिक शिक्षा से काफ़ी सुधार लाया जा सकता है। तो बच्चों, अब मैं इस वीडियो को समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ मेरा यह वीडियो आपको पसंद आएगा। धन्यवाद।